पढ़ाई में मन तो लगता ही नहीं है, नींद आती है हमेशा। ऐसा मन करता है दिन भर कि यार फोन उठाऊं, नोटिफिकेशन चेक करूं, शिट रिया का मैसेज आया होता, काश कोई लाइक वाइक मिल जाए यार। हमेशा ऐसा लगता है कि कोई लाइफ में मोटिवेशन बचा ही नहीं है, हमेशा सोते रहो। एक काम करता हूं, कुछ ऑर्डर कर लेता हूं, अच्छा स्विगी खोल लेता हूं, हमेशा कुछ मीठा खा लूं, कुछ अच्छा खा लूं, ठीक है, यही रहता है हमेशा दिमाग में। कुछ एक ये जो चीजें लिखी हैं डोपामिन से रिलेटेड आजकल कुछ तुम सुन रहे होगे ना, तो क्यों ना डायरेक्ट हम इस पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझें। तो वेलकम पीजे ब्रो, बच्चों को जरा बताओ कि क्या है ये डोपामिन, ऐसा हो क्यों रहा है, क्यों हमेशा नींद आती है?
तो देखो यार, ये सारी चीज़ें ना <laughs> एक शब्द से रिलेटेड है, डोपामीन है ना, जो हमें मोटिवेट करता है, ठीक है। तो इसको समझना जरूरी है और ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझो ना। सिर्फ स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये जीवन में हर एक इंसान के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। और बात ये नहीं है कि तुम्हें सिर्फ NEET JEE अपना एग्जाम निकालना है, तुम लाइफ में कभी भी किसी भी तरह की सक्सेस पाना चाहते हो, तुम जीवन में एक्चुअल में खुश रहना चाहते हो, तो तुम्हें ये आइडिया समझना पड़ेगा। स्पेशली आज के समय में जो मोबाइल का युग है, इंटरनेट का युग है, हर चीज़ हमारे हाथों पे है, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है ना। और वही हम करने वाले हैं इस वीडियो में ना, है ना। तो पढ़ाई में मन नहीं लग रहा भाई, है ना, बोरिंग फील हो रहा है, दिन भर मन करता है मोबाइल उठा के देख लो यार, कुछ आ गया, कुछ नया मिल जाए, हर समय कुछ नया चाहिए दिमाग को, कुछ नोवेल्टी चाहिए, है ना। टिकटॉक चला लेते हैं, रील चला लेते हैं, नए नए वीडियो आ रहे हैं, मज़ा आ रहा है, फनी आ रहा है, ये सब खूब मजा आ रहा है, दिन भर यही करते हैं। अरे पूरी दुनिया ज़ॉम्बी बन गई, ये यही करे जा रहे हैं यार, है ना। असली में किसी से इंटरेक्ट नहीं कर रहे, बस सोशल मीडिया पे लगे पड़े हैं, मूवीज देख लेते हैं, कॉमेडी वीडियोस देख लेते हैं, है ना। और पर पढ़ाई करते हैं या फिर कुछ भी काम कर रहे होते हैं उस वक्त बोर हो जाते हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है ना? तो देखो भैया ना, डोपामीन देखो, पहले तो मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ भैया ना, वो तो है ना, इतना बता देता हूँ, बस हल्का सा कॉन्सेप्ट समझाता हूँ तुम्हें ना, और उससे हम कैसे चीज़ें रिलेट कर सकते हैं, हमारा दिमाग कैसे काम करता है वो समझो ना। देखो भाई, हमारे दिमाग को चाहिए खुशी, प्लेजर, है ना, मज़ा आता है, और उसी के लिए हमें हमारा मोटिवेशन जीवन में उसी चीज़ का होता है ना, कि दिमाग को मज़ा मिले, है ना, ठीक है। अभी समझना है, जो मटेरियल वर्ल्ड है ना, वो बस एक स्टेप होता है उस प्लेजर को मिलने का। प्लेजर एक्चुअली दिमाग से मिलता है ना, और जो केमिकल वो देता है वो डोपामीन है ना। डोपामीन अपना, है ना, मोटिवेशन, अपन को मोटिवेट करता है ना, रिवॉर्ड सर्किटरी होती है हमारे दिमाग में ना। तो जब भी डोपामीन रिलीज होता है, लड्डू फटते हैं दिमाग में, मजा आता है ना, जब भी मजा आता है। एंड मैं बहुत सिंपल करके बता रहा हूँ, असलियत में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, बट आइडिया समझो ना। तो हमें दिमाग में चाहिए कि हमारे दिमाग में वो लड्डू फटे, मजा आए, एंटरटेनमेंट मिले, है ना, और वही हमारे जीवन का मोटिवेशन होता है, हम उसी लिए काम कर रहे होते हैं ना, ठीक है। तो अब देखो, इस ये जो लड्डू फट रहे हैं ना दिमाग में, इसके अपने पास कुछ तरीके हैं, है ना, कुछ क्विक वेज हैं, है ना, जो पुराने जमाने में नहीं होती थी और आज के जमाने में हो गई हैं। वो पुराने जमाने, आज से तुम हज़ार साल, पाँच सौ साल पहले जाओगे तो ऐसे तरीके नहीं थे, इसलिए इंसान बहुत मेहनत करता था, है ना, उस उस मजे के लिए, है ना। तो हमारे पास कुछ क्विक तरीके हैं जिससे हमारे दिमाग में डोपामीन रिलीज होता है, और कुछ तरीके जो बहुत मेहनत वाले हैं। तो क्विक वाले तरीके ना एक्चुअल में बहुत ज़्यादा हमारे लिए हानिकारक होते हैं ना, क्योंकि हमें मज़ा तुरंत मिल जाता है ना, फिर करने का मन नहीं करता, है ना। और जो स्लो वाले तरीके होते हैं फिर वो फीके पड़ जाते हैं उसके आगे यार, क्योंकि अगर मुझे रिवॉर्ड, मुझे वो खुशी तुरंत मिल सकती है तो फिर मेहनत क्यों करूँ, है ना।
और वो जब मेहनत नहीं करते तो लाइफ में फिर आगे नहीं बढ़ पाते ना, वो लॉन्ग टर्म में तो तुम्हें खत्म ही कर देता है ना। तो पहले देख लेते हैं यार तरीके क्या क्या है वो देख लेते हैं ना। तो देखो वो फास्ट तरीके क्या क्या है हमारे पास जिससे हमारे दिमाग में डोपामीन रिलीज होता है ना। सबसे खतरनाक वाला तरीका तो भाई देखो ये ड्रग्स है ना, ये इतना खतरनाक डोपामीन रिलीज करता है, इसलिए पूरी दुनिया इससे परेशान है। और बोलते हैं ये कभी भी मत करना, ये एक बार कर लिया तो जीवन खत्म बेटा, है ना। चलो ना, तो इसको तो अपन काट ही देते हैं ना, ये काट ही देते हैं इसको अपन। हाँ भाई ये चलाना नहीं आता बोर्ड, टेक्नोलॉजी में भी थोड़ा पीछे पुराने जमाने का हो गया मैं ना। तो ये तो कर लो, कसम खा लो, ये जीवन में कभी मत कर लेना ना, इतना डोपामीन देगा, इतना डोपामीन देगा ना, ठीक है, वो खत्म कर दे, वो जीवन खत्म कर दे। क्यों कर देता है वो भी मैं बताऊंगा ना, क्योंकि यहाँ पे कुछ रेफरेंस लेवल का चक्कर होता है ना। अल्कोहल, स्मोकिंग, डोपामीन नहीं मिलता इसलिए लोग करे रहते हैं ना, कुछ भी हो रहा है चलो कुछ नहीं है, चल यार दारू पी लेते, बियर पी लेते, कूल बन रहे होते पीयर प्रेशर में, बेटा जीवन खत्म कर रहे हो अपना, उसके बाद कुछ करने लायक नहीं बचोगे। पर ये वाली चीज़ तो सबको पता है गंदी है, पर इसके अलावा कुछ और ऐसी चीज़ें जो हम करते रहते हैं हमें पता नहीं है, है ना, जो फास्ट डोपामीन रिलीज करती हैं, जैसे कि वीडियो गेम्स। <laughs> वीडियो गेम्स खेलने में खूब मजा आता है दिमाग को। जंक फूड खाओ दिन भर यार, चाउमीन खा लेते हैं, बर्गर खा लेते हैं, पानी पूरी दिन भर यही मन करता है यार, है ना। मीठा, शुगर, शुगर से, शुगर इतना खराब है जितनी खराब ये चीज़ें हैं, है ना, जितनी खराब स्मोकिंग है, जितनी खराब अल्कोहल, उतनी खराब शुगर है, इंडिया उससे ज़्यादा है, याद रखना। ये लाइफ से जीवन भर के लिए कट कर दो, मतलब मेरा तो ये रिकमेंडेशन है, शुगर कंप्लीटली कट हो जानी चाहिए ना, पर करेंगे नहीं लोग, एक अलग बात है। इंस्टेंट डोपामीन देती है, मजा आ जाता है यार, गुलाब जामुन खा लिया, ये खा लिया, आइसक्रीम खा ली, और आजकल तो पता नहीं इतनी टेस्टी टेस्टी चीज़ें क्रिएट कर दी हैं जो ह्यूमन को खानी नहीं चाहिए यार, वो तुम्हारा दिमाग हमेशा के लिए खराब कर देते हैं, इतना सुख दे देते हैं, फिर बाकी चीज़ों में मजा नहीं आएगा तुमको, है ना। पोर्न, मास्टरबेशन, इंस्टेंट प्लेजर है ना, ये जीवन से हमेशा के लिए कट कर दो ना। ये ये इतने वेज में तुमको बर्बाद कर देगा ना, तुम सोच नहीं सकते ना। ये फिर भी वंस इन अ वाइल ठीक है, अगर as far as it is not affecting your life है ना, ठीक है, तुम्हारी पढ़ाई वढ़ाई चल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है ना। सोशल मीडिया <laughs> भाई ये अगला एडिक्शन आ गया है। पिछले मैंने शायद 2010 से पहली बार फेसबुक चलाया था, और तब से फिर क्या क्या इंस्टाग्राम वगैरह क्या क्या आ चुका है ना, ये बड़ा खतरनाक हो गया ना। उस जमाने में हमारी जनरेशन को एडिक्शन था, आजकल तो मम्मी पापा और वो भी चला रहे हैं भाई फेसबुक वगैरह, सबको एडिक्शन हो गया है। नई जनरेशन इंस्टाग्राम टिकटॉक चलाई जा रही है, दिन भर बस उसी में लगे हुए हैं। मजा आता है ना, क्यों क्या करते हैं ये, हर समय तुम्हें कुछ नया दे रहे हैं। देखो डोपामीन मिलता है किसी नई चीज से, जब भी हम कुछ नया करते हैं, और ये चीजें तुम्हें हर समय कुछ नया दे रही हैं, नया नोवेल्टी, कुछ नया मिलता है तो दिमाग को मजा आता है। भाई पुरानी चीज बार बार देखता है तो हम बोर हो जाते हैं ना, तो नया चाहिए हमको ना। वो सोशल मीडिया हर समय कुछ ना कुछ नया दे रहा है, है ना। टिकटॉक भैया ये बहुत ही घातक चीजें आ गई, मैं इनको ना इस लेवल पे रखूंगा, इस लेवल पे इतनी खतरनाक है ये टिकटॉक, इंस्टाग्राम रील और यूट्यूब शॉर्ट्स, है ना। ये क्योंकि ये एक मिनट में, आधे मिनट में तुम्हें इतना एंटरटेनमेंट देते हैं ना, मजा आ जाता है देख के भाई, खुशी हंसते हैं, और फिर वो नृत्य वगैरह चल रहे हैं उनको भी देख के भी अधि मतलब अलग ही लेवल आनंद आ रहा है ना। तो ये भी बेटा दिमाग पूरा खराब कर देते हैं ना, तो इनको तो हमेशा के लिए कट कर देना। ये कुछ चीजें पे जिन पे क्रॉस लगा रहा हूँ ना, है ना, ये तो परमानेंटली कट हो जानी चाहिए। मतलब मेरा है ना, है ना, अगर जीवन तुम्हें वो खुशी जीना है, खुश जीवन, एक्चुअल पीसफुल लाइफ जीनी है जिसमें तुम सक्सेस हासिल कर पा रहे हो और तुम्हारा दिमाग तुम्हारे कंट्रोल में है, वो मेहनत कर पाता है, वो फोकस कर पाता है, वो काम कर पाता है, है ना। और जितने भी सक्सेसफुल लोगों लोग देखोगे वो ये चीज़ें कट करते हैं लाइफ से ना, ठीक है। फोन नोटिफिकेशन है अगली चीज़ है ना, मतलब आजकल इतना इरिटेटिंग लगता है ना जब मुझे कोई दिखता है जिनके फ़ोन में नोटिफिकेशन बजते रहते हैं ना। चलो वो तो ठीक है, मैक्सिमम लोग ऐसा नहीं होते उनके फ़ोन में नोटिफिकेशन के साउंड नहीं आते, पर साइलेंट नोटिफिकेशन आ रहे होते हैं। क्या भाई तुम्हारी जीवन बिल्कुल खत्म है क्या? मतलब तुम्हारी लाइफ की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है क्या जो तुम अपने फ़ोन के नोटिफिकेशन चालू करके रखते हो? फ़ोन के नोटिफिकेशन सारे के सारे हमेशा बंद होने चाहिए। क्या होता है नोटिफिकेशन वो होता है ना कि एकदम से मजा आ जाता है, अच्छा किसी का मैसेज आ गया, <laughs> जैसे अक्षय सर बोल रहे थे रिया का मैसेज आ गया, अरे चलो मजा आ गया क्या, जबकि उसने कुछ नहीं लिखा है, हाई लिख के जोड़ दिया होगा, कुछ भी लिख दिया होगा, है। तो भाई दिन भर चेक करते रहते कुछ मेहमान आ जाए, कोई नोटिफिकेशन आ जाए, अच्छा तीस लाइक आ गए, ओ इसने भी लाइक कर दिया और इसने भी लाइक कर दिया, चलो अच्छी बात है, मजा आ गया, दिमाग में लड्डू फूट रहे हैं। भाई लाइफ में नोटिफिकेशन कंप्लीटली कट कर दो। और अगर तुम स्टूडेंट हो भाई तो सोशल मीडिया वैसे तो हट ही जाओ, नहीं तो बहुत लिमिट कर दो, एटलीस्ट ऐप ऐप अनइंस्टॉल कर देना चाहिए। इसके लिए ऐप अनइंस्टॉल कर देना, ऐप बहुत ज़्यादा एडिक्टिव होता है ना, ब्राउजर पे अगर मजबूरी है तो चला लो, वरना ऐप अनइंस्टॉल करके रखो ना। फोन नोटिफिकेशन कंप्लीटली बंद रखो, व्हाट्सएप हो, फेसबुक हो, टेलीग्राम हो, कुछ भी हो यार, तुम किसी भी चीज़ के फ़ोन नोटिफिकेशन कंप्लीटली बंद होने चाहिए ना, वो तो मैं कभी भी डिस्टर्ब ना करें। मेरे मुझे नहीं पता कितने सालों से, पर नोटिफिकेशन कभी किसी चीज़ का नहीं आता, चाहे व्हाट्सएप हो चाहे कुछ भी हो। जब मैं फ्री हो जाऊंगा, मेरा काम खत्म हो जाएगा तो मैं देख लूंगा भाई कुछ काम का आया है क्या, बस खत्म। तो ये देखो ये घातक चीज़ है ना, क्यों घातक है मैं बताऊंगा, पर ये इमीडिएटली तुम्हें प्लेजर देती है, मजा देती है ना, और ये आज के ज़माने में आ चुकी है ऐसी चीज़ ना। इनमें से मैक्सिमम चीज़ें पुराने ज़माने में नहीं थी भाई। <laughs> अब देखो कुछ चीज़ें जो धीरे से डोपामीन देती है ना, है ना, पर उससे हमें लाइफ में सक्सेस मिलती है, उससे लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस मिलती है, उससे पीस मिलती है, उससे हम आगे बढ़ते हैं, है ना। जैसे कि भाई मान लो तुम आईआईटी दे रहे हो या फिर नीट दे रहे हो, तुम्हारी रैंक आ गई, ऑल इंडिया वन रैंक आ गई, या फिर तुम्हें तुम्हारा ड्रीम कॉलेज मिल गया, थाउजेंड रैंक, कुछ भी अच्छी रैंक आ गई, तो भाई सोचो उस वक्त जो खुशी मिलेगी, उस वक्त जो डोपामीन मिलेगा, उसके आगे ये सारे फेले मेरे भाई, सारे फेले उसके आगे जो खुशी मिलेगी उस वक्त। पर पर वो इमीडिएट नहीं मिल सकता ना कि तुमने यूं बटन दबाया, तुमने यूं बटन दबाया और तुम्हें वो डोपामीन मिल जाए एकदम से, वो नहीं मिलेगा। उसके लिए तो भयंकर मेहनत करनी है, दो साल तीन साल घिस के लगना पड़ेगा, हर रोज बारह घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी, तब जाके ये वाला डोपामीन मिलेगा, है ना, है ना। तो इसका अब क्या है, अब सोचो, ये ये तुम सबका टारगेट यही है, हमें ये वाला डोपामीन चाहिए जब रैंक आए, जो खुशी आए, जब कॉलेज पहुंचे, वाला डोपामीन चाहिए, तब हमें चाहिए हमारे दिमाग में लड्डू फटे। पर उसके लिए जरूरी है कि उससे पहले लड्डू फटना बंद हो जाए। अगर तुम ये सब करते रहोगे तो पहली खुशी मिल गई ना, मोटिवेशन खत्म। तुम जाके अपने दोस्त से बोलते रहोगे अरे मैं तो आईआईटी बॉम्बे जाऊंगा, आईआईटी बॉम्बे जाऊंगा, तुम बोल बोल के खुशी ले ले रहे हो, तुम बोल बोल के बताए डोपामीन ले ले रहे हो, फिर क्यों पढ़ाई करोगे, फिर क्यों मेहनत करोगे वहां पे जाने के लिए यार, फिर क्यों एम्स दिल्ली जाने की कोशिश करोगे? तो तुम समझो तुम्हें जो भी चीज इजीली मिल रही है, जो इजीली प्लेजर मिल रहा है दिमाग को, इनको जीवन से कट करना है। हर एक इंसान, ये हर एक इंसान के लिए, it is not just for student, किसी भी इंसान के लिए है। तुम्हें इन चीजों को एलिमिनेट करना है लाइफ से। ये चीज लाओ। अब जब दिमाग में क्या होगा, जब सोचो दिमाग है, अब ये सब कट हो जाएगा जीवन से, अब दिमाग बोर हो रहा है, उसे मजा चाहिए, मजा चाहिए, मजा कहां से आएगा? कहेगा यही तो रास्ता है भाई, मजे का रास्ता ही है अब तो यार, अब मजे का रास्ता ये है ना भाई, तो फिर करना पड़ेगा भाई, मजा तो यहीं से मिलेगा। अगला एक्सरसाइज है ना, जैसे सबको पता है भाई, अगर मैं बोलूँ दो किलोमीटर दौड़ो तो सबको आलस आएगा, अरे नहीं यार नहीं दौड़ना, दो किलोमीटर कौन दौड़ेगा यार, इतना योगा कौन करेगा, जिम में एक्सरसाइज कौन करेगा।
सबको आलस आता है ना, पर जब तुम दौड़ के दौड़ के आ जाओगे ना दो किलोमीटर, बेटा उसके बाद जो खुशी मिलेगी ना, जो अंदर से सेटिस्फेक्शन आता है ना दो किलोमीटर दौड़ने के बाद, मेहनत लगती है, पसीना आता है, पर फिर डोपामीन मिलता है। वो दो किलोमीटर जब तुम दौड़ जाते हो ना, फिर डोपामीन मिलता है, फिर मजा आता है। और वो वो पूछे बिना किसी भी इंसान को गंदी फीलिंग आ जाती है उसके बाद कि भाई मैंने एक्सरसाइज करके आ गया, अब मुझे गंदी फीलिंग आ रही है। स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस है सब है, पर उसके बाद नहीं, उसके बाद है ना तो स्लो डोपामीन है, पर वो तुम्हें बना रहा है, तुम्हें हेल्दी रख रहा है, तुम्हें आगे बढ़ा रहा है, है ना। हेल्दी डाइट है ना, देखो ये डाइट में खूब मजा आता है। इमीडिएटली लड्डू खा लो, शुगर कुछ भी खा लो भाई, शुगर का चॉकलेट वॉकलेट पता नहीं क्या क्या आ गए हैं, वॉफल वॉफल आजकल चल गए हैं, तुरंत मजा देते हैं ना, है ना। पर उसको खाने के बाद हमेशा गंदा लगता है ना, है ना। कोको कोला पी ली, ये पी ली, वो पी ली, पर खाने के बाद फिर गंदा लगता है, यार क्या खा लिया यार, बॉडी को नुकसान कर रहा है, मोटा कर देगा यार, ये कर देगा, डोपामिन रिलीज हो गया। उस समय बहुत मजा देता है ना, पर उसके बाद तुरंत थोड़ी देर बाद एकदम से डाउन जाता है, डोपामिन लेवल तुरंत डाउन हो जाता है और फिर गंदा लगने लगता है। इनमें से कोई भी एक्टिविटी करोगे, इनमें से कुछ भी एक्टिविटी करोगे, याद रखना उस समय तो बहुत मजा आएगा, उसके बाद क्रैश आता है, वो क्रैश हो जाता है, एकदम से डोपामिन लेवल बिल्कुल डाउन हो जाते हैं और तुम्हें बहुत गंदा लगता है, बहुत गंदा। फिर क्या करते हैं हम, फिर उस लेवल को फिर से अच्छा लगने के लिए हम और करते हैं ना। तो जैसे नहीं होते जो ड्रग ही होते हैं, पहले इस लिमिट में ले रहे हैं ड्रग्स, फिर डोज बढ़ाते रहते हैं ना। जो लोग बियर पी रहे होते हैं, पहले एक बियर हो जाता है, ठीक है मजा आ रहा है, अब क्या हो गया, अब सेचुरेशन आ गया उस एक बियर पे, मतलब वो रेफरेंस लेवल हमारा, हमारा जो मजे लेने का लेवल था ना वो ऊपर हो गया। अब एक बियर में मजा नहीं आता, तो दो बियर चाहिए, तीन बियर चाहिए, चार बियर चाहिए, पांच बियर चाहिए ना। इंसान ना इंसेशिएबल होता है, ये सारी चीजें वो है ना, इनसे तुम कभी सेटिस्फाई नहीं हो सकते। तुम सोचो कि यार मैं बहुत सारा पता है रोज अच्छा अच्छा फूड खाऊंगा तो मैं फिर मैं सेटिस्फाई हो जाऊंगा, फिर मेरा खाने का मन नहीं करेगा। नहीं, ऐसा नहीं होता है ना। उस उतनी सी देर के लिए हो जाओगे, थोड़ी सी देर का बस सेटिस्फेक्शन होता है, उसका फिर गंदा लगने लगेगा, फिर मन करेगी। क्रेविंग कभी खत्म नहीं होती, खुजली है ये खुजली, जितना खुजाओगे उतनी बढ़ेगी। मैं बता दे रहा हूँ क्रेविंग खत्म करने का तरीका। जैसा अभी मेरे को बर्गर भाई बहुत अच्छे लगने लगे थे ना, बड़े मस्त बर्गर बनाने लगे भाई, अलग ही लेवल टेस्टी। तो सोचता था आज खा लेता हूँ कल नहीं खाऊंगा, फिर कल भी खा लेता था, रोज स्विगी से ऑर्डर कर देता था रात को, रोज खाता था खाता था, खत्म ही नहीं होती भाई वो क्रेविंग खत्म नहीं होती। तरीका क्या है, कट कर दो, एक दिन दो दिन तीन दिन एक हफ्ते कट कर दो, अब नहीं आएगी तुम्हें क्रेविंग, अब तुम्हें सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा। तो ये सब खुजली है, जितना खुजाओगे उतने बढ़ेंगे, उतना बढ़ेगा, है ना, है ना। इनमें से किसी भी चीज़ से सेटिस्फाई नहीं होते अल्टीमेटली। उस समय मजा आता है, बाद में तुम्हें ये गंदी फीलिंग देते हैं, कुछ भी करके देख लेना, बाद में तुम्हें गंदी फीलिंग आएगी उसके बाद। हेल्दी डाइट है ना, उस समय करेगा यार कौन खाए यार सैलेड यार, दो खीरे कौन खाएगा यार, दो गाजर कौन खाएगा, टमाटर कौन खाएगा, सैलेड कौन खाए यार, है ना, दूध कौन पिए यार, मतलब ये जो भी हेल्दी फूड्स है यार, पर उसको खाने के बाद अच्छा लगता है हमेशा। देख लेना, पेट भी सही रहेगा, दिमाग भी सही रहेगा, बीमार भी नहीं होगे, मजा आएगा ना। तो ना तो धीरे से डोपामिन देती है ना। सॉल्विंग प्रॉब्लम्स ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। अगर तुम ये एक्टिविटीज कर रहे हो तो फिर तुम्हारा पढ़ने में उतना मन नहीं लगेगा ना, क्यों? ईजिली डोपामिन मिल गया। अब पढ़ाई इतने आसानी से डोपामिन नहीं देती, केमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो इतने जल्दी डोपामिन नहीं मिलेगा, फिजिक्स पढ़ रहे हो तो तुरंत डोपामिन नहीं मिलेगा, एकदम से मजा नहीं आएगा। पर जहां तुमने पहले पढ़ी चैप्टर सीखा दो घंटे मेहनत करके, फिर तुमने डीपीपी उठाई, फिर तुमने क्वेश्चन करा सॉल्व नहीं हुआ, फिर तुमने दूसरा क्वेश्चन उठाया सॉल्व हो गया, आ, अब डोपामीन रिलीज हो, अब मोटिवेशन आया, फिर अगला क्वेश्चन सॉल्व करा, फिर डोपामीन मिला। तो यहाँ पे पढ़ाई करके प्रॉब्लम सॉल्व करके धीरे धीरे मिलता है डोपामीन, मेहनत करनी पड़ती है उसके बाद डोपामीन मिलता है। जब तुम कई घंटे दौड़ते हो, वर्कआउट करते हो, उसके बाद डोपामीन मिलता है। ये ईजी डोपामीन नहीं है, ये ईजी डोपामीन है, ये जीवन खत्म कर देगा। इस एक आइडिया को पूरे जीवन के लिए समझ लो, है ना। तो पढ़ाई, फिर पढ़ाई में मन, जब ये कट हो जाएगा ना, तो अब भाई अब अच्छा दिमाग को तो चाहिए भाई, मोटिवेशन चाहिए ना, उसको चाहिए ना कि अच्छा लगे, उसको डोपामीन चाहिए, उसको प्लेजर चाहिए, तो कहाँ से मिलेगा? फिर वो कहेगा चलो भाई मैथ्स के प्रॉब्लम सॉल्व करो, फिजिक्स के प्रॉब्लम सॉल्व करो, केमिस्ट्री करो भाई, ये सब करो। हाँ, अब दिमाग को मजा आ रहा है, अब पढ़ाई में मन लगेगा, क्योंकि अब यही सोर्स बचा है। तो जो चीज इनसे ज्यादा एंटरटेनमेंट दे रही है उनको कट करना है, फंडा समझो। जो चीज प्रॉब्लम सॉल्व करने से, पढ़ाई करने से, करने से ज्यादा मजा दे रही है उसको कट करो जीवन से, ठीक है। कोल्ड शावर्स है ना, ये एक इमीडिएट तरीका है, मैं बता रहा हूँ, है ना, है ना। हॉट शावर के ठीक है अपने अलग फायदे हैं, पर कोल्ड शावर की बात अलग है भाई। डर लगता है ना जब ठंडे ठंडे पानी चल रहा होता है, उसमें घुसने में ही डर लगता है, हालत खराब हो जाती है, नहीं मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। पहले तो एक मेंटल फाइट है, वो तुम्हें बहुत कुछ सिखाता है, और जब तुम लेते हो ना उसके बाद तुम्हें बहुत अच्छा लगता है, याद रखना, है ना। वो क्या करता है, डोपामीन का रेफरेंस लेवल तुम्हारा डाउन कर देता है, है ना। क्या होता है, हमें अपने जीवन में ना डोपामीन का रेफरेंस लेवल बहुत डाउन रखना है। मैंने कहा ना मज़ा तो यहीं से आता है ना, है ना, वरना फिर इतने सारे सेलिब्रिटी बिलियनियर्स परेशान नहीं होते, सुसाइड नहीं कर रहे होते, डिप्रेशन में नहीं होते अगर पैसे से आ रहा होता है ना। क्या करते हैं वो लोग, वो लोग अपना डोपामीन का जो रेफरेंस लेवल है ना वो बहुत हाई कर लेते हैं। अब क्या होगा, उनको अगर जीवन में इतने मज़े मिल रहे हैं ना तो उनको अच्छा नहीं लगा, उनको बुरा लगा, अब उनको इससे ऊपर चाहिए, इसलिए वो डोजेस बढ़ाते जाते हैं इसके, है ना। अब अच्छा लगने के लिए उन्हें उससे भी ऊपर कुछ चाहिए ना। अगर तुम्हारा रेफरेंस लेवल ये इधर डाउन है, इतना डाउन है भाई तुम्हारा, तुम मिनिमलिस्ट जीवन जीते हो बिल्कुल बिल्कुल, है ना। बोलते हैं ना जैसे सात्विक जीवन होता है, साधुओं का जीवन होता है कुछ, वो कितने खुश रहते हैं क्योंकि उनका डोपामीन लेवल बिल्कुल डाउन है। अब उनको हल्का सा भी कुछ मिल जाएगा ना तो उनको मजा आएगा ना। मैं बता रहा हूँ ना, अभी तुम दिन भर ये सब खाते रहते हो तो रोटी वोटी खाने का मन नहीं करता होगा ना, यार कौन मजा आएगा, खीरा खाने में कहाँ मजा आएगा बेटा। चौबीस घंटे भूखे रह ले, फिर वो रोटी अगर सूखी रोटी भी मिल जाएगी ना तेरे को तो उसमें भी इतना आनंद आएगा। क्यों? चौबीस घंटे भूखे रहने में तेरा डोपामीन लेवल डाउन गया, अब तेरे को वो रोटी खाने में, वो खीरा खाने में, उसमें भी बिल्कुल अलग ही आनंद आ जाएगा भाई। तो जीवन में खुश रहने का कॉन्सेप्ट भी समझ लो, ये डोपामीन लेवल बिल्कुल मिनिमम में रखना है। लेस इज मोर, है ना, और मोर इज लेस. जीवन में जितनी लग्जरी, जितना कंफर्ट दोगे, तुम्हारा रेफरेंस लेवल उतना ऊपर चला जाएगा। फिर तुम्हें खुश रहने के लिए, फिर तुम्हें खुश रहने के लिए उससे ज़्यादा देना पड़ेगा। अल्टीमेटली जीवन में दुख आएगा, डिप्रेशन आएगा, दिमाग में शांति नहीं रहेगा, सब कुछ होगा जीवन में, बहुत पैसा होगा, सब कुछ होगा, पर खुश नहीं रह पाओगे। तो जीवन क्या बिल्कुल मिनिमम में जियो, बिल्कुल लो लेवल पे जीवन जियो यार, है ना। जैसे कॉलेज में मेरे कुछ दोस्त थे कंप्यूटर साइंस वगैरह के, भाई बिस्तर बिस्तर फेंक दिए थे, सिर्फ लकड़ी के पलंग पे सोते थे। कहते सारा खत्म करो, सारा प्लेजर खत्म करो, चार साल मेहनत करेंगे, अच्छा प्लेसमेंट लेंगे, उसके बाद करेंगे। मेरा छोटा भाई खुद करता है, है ना, अब वो गूगल में, कैलिफोर्निया में, आईआईटी बॉम्बे गया, कंप्यूटर साइंस ली। तो जीवन में तुम्हें सुख घट घटाने पड़ेंगे। वो एक संस्कृत का श्लोक भी है ना, शुकार्थिना कुतो विद्या विद्यार्थिना कुतो सुखम, सुखार्थिना तुजेत विद्या विद्यार्थिना तुजेत सुखम, है ना। जिसको सुख चाहिए उसको विद्या का त्याग कर देना चाहिए, और जिसको विद्या चाहिए उसको सुख का त्याग कर देना चाहिए, है ना।
और अल्टीमेटली जब तुम सुख का त्याग कर देते हो तुम सुखी रहते हो, तुम्हारा डोपामिन का रेफरेंस लेवल बहुत डाउन है यार, रेफरेंस तुम्हारा बहुत डाउन है। अब छोटी छोटी चीज़ें भी तुम्हें जीवन में छोटी छोटी चीज़ें भी खुश दी हैं, बरसात हो जाएगी उसमें भी खुशी मिलेगी तुम्हें, पर दिन भर फोन चलाते रहोगे तो कहाँ दिखाई देगा ये सब कि आसमान कितना सुंदर है यार, पक्षी भी सुंदर है, ये सब कितना कुछ है जीवन में, वो दिखाई नहीं देगा। मेडिटेशन ये एक बहुत बड़ी पावरफुल चीज़ है, इसको सब इग्नोर मारते हैं, इससे पावरफुल तो मतलब कुछ भी है ही नहीं भाई। ये पता है किस लेवल का डोपामिन देता है? इससे ऊपर लेवल की चीज़ है ये, इससे ऊपर लेवल की, ट्रक से ऊपर के लेवल की चीज़ है ना। पर ये क्या, ये, ये बहुत डिफिकल्ट तरीका है इस रास्ते में दिमाग को शांत करना, थॉट्स को गायब करना बहुत डिफिकल्ट है ना, तो करते ही नहीं है, कौन करे यार, दिमाग तो हर समय भागता रहता है ना। पर अगर हर रोज बैठ के पाँच मिनट दस मिनट मेहनत करोगे, एक तो पूरे दिन शांत रहोगे, है ना, और बहुत फायदे देगा, बहुत मेंटल फायदे। तो इसको चालू कर दो बेटा, गाइडेड मेडिटेशन चालू कर दो पाँच से दस मिनट का ना, इतना जीवन में सबके पास समय होता है, पूरे लाइफ टाइम की हैबिट होती है एक, है ना। लर्निंग न्यू स्किल्स, है ना, आर्ट सीख रहे हैं, डांस सीख रहे हैं, म्यूजिक सीख रहे हैं, कुछ भी नई चीज़ सीखो यार, है ना, कोडिंग सीख रहे हैं, इन्वेस्टमेंट सीख रहे हैं, है ना। तो उसमें क्या होता है, मेहनत करनी पड़ती है ना, पर जब सीखना चालू कर देते फिर मज़ा आने लगता है, है ना। तो हमको अपने जीवन में ये चाहिए, धीरे धीरे डोपामिन चाहिए और इनको कट कर देना है। ये करके देख लो और फिर देखो पढ़ाई में कैसे मन नहीं लगता, चीज़ों में मन लगने लगेगा फिर भाई, सब लगने लगेगा ना। हाँ, जब तुम कट करोगे तो अंदर बहुत गंदी फीलिंग आएगी, विथड्रॉल है ना, जैसे होता है ना जो लोग कोई स्मोकिंग छोड़ते हैं तो उनको फिर एकदम से बहुत गंदा लगता है, कहते हैं यार नहीं यार नहीं यार नहीं, तलब मस्ती है ना। तो यार ये चीज़ें कुछ उसकी, तुम वीडियो गेम भी अगर बहुत खेल रहे हो, तुम छोड़ोगे तो तुम्हारे दिमाग को तलब लगेगी ना, उसकी क्रेविंग होगी। इनमें से कोई भी चीज़ है ना, कोई भी चीज़, कुछ बहुत ज़्यादा डेंजरस लेवल पे है, कुछ कम डेंजरस है, पर है डेंजरस। तो जब तुम इनको कट करोगे उस वक्त तुम्हें बहुत गंदा लगेगा, बहुत गंदा लगेगा। पर जब तुम किसी तरह से अगर तुमने तीन वीक तक कट कर दी ना, इंडीड पहले वीक में ही क्रेविंग बहुत कम हो जाती है, तीसरे वीक तक क्रेविंग खत्म हो जाएगी, तुम्हारा दिमाग नॉर्मल हो जाएगा और फिर तुम्हारा इन चीज़ों में मन लगने लगेगा ना। अगर तुम्हें इनमें से बहुत सारी आदतें हैं तो एक एक करके कट करो, पर कट करो, खत्म करो, है ना, तुम्हें ये ध्यान रखना है ना, ठीक है। तो भाई इस आइडिया को रखना और ज़रूरत पड़े तो इस वीडियो को एक बार और देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आई थिंक मैं लाइफ में कुछ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें तो मैं सिखा सकता हूँ किसी के लिए भी, वो ये है ना। आई मैंने मैंने खुद ये चीज़ पाँच साल पहले ये चीज़ समझी, कॉन्सेप्ट समझा है ना, ठीक है। तो उसके बाद लाइफ में ड्रास्टिकल चेंजेस आए। अगर तुम ये कट कर दोगे और इस चीज़ को अचीव कर लोगे, आसान नहीं होने वाला, पर कर लोगे तो जीवन अलग बदल जाएगा। किसी भी चीज़ में अगर तुम्हें सक्सेस चाहिए, किसी भी फील्ड में कुछ भी करना है, एक अच्छा जीवन जीना है, तुम्हें करना पड़ेगा, ये ध्यान रखना है ना, ठीक है। और भाई अच्छा लगा और तुम्हें लगता है तुम्हारे किसी दोस्त या फैमिली मेम्बर किसी भी एज का, it is not just for student, ये तुम समझ गए होगे, किसी के लिए भी अगर ये हेल्पफुल हो सकता है, तुम्हारे मम्मी पापा कोई भी हो यार, तो उनके साथ शेयर करो, है ना।